Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल इजी सिंपल एकदम क्विक सा बनने वाला हम आलू के पराठे जो बहुत ही टेस्टी और यमी बनते हैं और बिल्कुल झटपट बन जाते हैं। इस तरह के पराठे आप बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स में भी खा सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर बॉईल कर लिया है आलू और प्याज को कट कर लिया है, अदरक लिया है और हरी मिर्च लिया है। हरी मिर्च आप देख सकते हैं मैंने बड़ा बड़ा ही काटा है। इसका रीज़न ये है कि मुझे ये बच्चों को खिलाना है और ये बच्चे तीखा ज़्यादा नहीं खाते। आलू को हम थोड़ा थोड़ा तोड़ उबाल के लिए हैं और इसे हम मैश कर लेंगे। यहाँ पर मैंने लिया है एक मीडियम साइज़ का प्याज, अनियन और प्याज, मिर्ची और अदरक। अब हम बना लेते हैं आलू का मसाला। आलू का मसाला बनाने के लिए हमने ली है एक कढ़ाई। कढ़ाई में हम डालते हैं थोड़ा सा ऑयल। ऑयल डालने के बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जीरा जिससे हमारा थोड़ा भून जाए, उसके बाद हम बाकी के मसाले डालेंगे। तेल हमारा गर्म हो रहा है, इस तेल को गर्म कर, कर लेते हैं। उसमें डालते हैं थोड़ा सा और जीरा। जीरा को हम थोड़ा सा चटक जाने देंगे। चटकने के बाद हम इसमें डाल देंगे हमने जो हरी मिर्च काट के रखी है वो और अदरक, दोनों चीज़ों को हम डाल देंगे। इस तरह से आप अदरक और मिर्ची तड़के में जब डालते हैं ना तो किसी भी चीज़ का स्वाद डबल हो जाता है और बहुत ही टेस्टी और यमी ये पराठे बने थे और बहुत ही यूनिक ये रेसिपी है। इस तरह से मैंने प्याज को भी डाल दिया है, प्याज को भी हल्का भून लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने बहुत ज़्यादा प्याज का यूज़ नहीं किया है, बिल्कुल थोड़ा सा, क्योंकि हम इस पराठे की फिलिंग में मसाले भी डालेंगे तो प्याज की क्वांटिटी अगर आप कम भी रखते हैं तो चलता है और बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है प्याज, नहीं तो इसका टेस्ट मीठा हो मीठा हो जाएगा। इस तरह से मैं प्याज को भून लूँगी। भूनने के बाद मैं इसमें डालूँगी हमारे सूखे मसाले। इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा लाल मिर्ची, बहुत थोड़ा सा मैंने डाला है क्योंकि तीखा हो जाएगा, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा धनिया पाउडर। बहुत ज़्यादा हम नहीं डाल रहे हैं कोई भी मसाला, और इसे अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद हम इसमें डालेंगे हल्दी और नमक, क्योंकि अभी तक हमने इसमें हल्दी नहीं डाला, हल्दी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, कलर के लिए हल्का ही हल्दी डालना है। उसके बाद हम इसमें को अच्छे से मसालों को भून लेंगे। भूनने में हमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा क्योंकि हमारा जो मसाला है वो गर्म है, तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म है, इसकी वजह से बहुत जल्दी ये भुन जाएगा। इसके साथ ही मैं ये मसालों को अच्छे से भून लूँगी और जो हमने उबले हुए आलू रखे हैं ना, इसे हम मैश करके डाल देंगे। इस तरह से हाथों की सहायता से दबा लें और इसमें मिक्स कर दे। जब इसको अच्छे से इस तरह से मिक्स कर दे, क्योंकि ये आलू गर्म है और बहुत अच्छे से ये मिक्स हो जाते हैं। हाथों की सहायता से दबाते हुए हम सारे आलूओं को डाल लेंगे। डालने में हमें बहुत ही आसानी होगी और आप चाहे तो कच्चे आलू का भी बना सकते हैं, लेकिन इस आलू के फीलिंग की जो रेसिपी होती है बहुत ही अच्छी लगती है। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। इस तरह से मैं सारे आलूओं को अच्छे से मसल करके डाल दे रही हूँ और इसको मैं भून लूँगी अच्छे से। और एक मैसर ले लें, आपके पास मैसर ना हो तो आप चम्मच से भी दबा कर इसे ये कर ले, क्योंकि इसमें अगर गांठें रहेंगी तो हमारा पराठा फट जाएगा। और इस तरह से हम मैसर की सहायता से दबा दबा कर इसे मिक्स कर लेंगे और ये हमारा आलू का फिलिंग रेडी हो चुका है। गैस की फ्लेम को हमने बंद कर दिया है। अब हम करते हैं इसे ठंडा और साथ में हम बनाते हैं। थोड़ा सा मैंने यहाँ पर डाल दिया है गरम मसाला, ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो डाल भी सकते हैं और ना चाहे तो ना भी डालें। इस तरह से मैं गरम मसाला डाल करके और इसकी फीलिंग को मिक्स करके रख देती हूँ और इसे ठंडा होने के लिए इसे मैं एक प्लेट में निकाल दूँगी और प्लेट में निकालने के बाद इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी, तब तक मैं आटा लगा लूँगी। देखिए ये हमारी फीलिंग जो है ना वो बिल्कुल गर्म है। अब हम इसे प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं और प्लेट में शिफ्ट करके हम इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम अपने आटा लगा लेते हैं। नॉर्मल जैसे हम रोटियों का आटा लगाते हैं ना, वैसे ही आटा हमें लगाना है। और मैंने अभी नमक नहीं डाला है, अभी मैंने डाला है इसमें नमक। नमक आप पहले भी डाल सकते हैं, मैंने इसे लास्ट में इसलिए डाला है, नहीं तो आलू का मिक्सचर जो है और पतला हो जाता। इसके वजह से मैंने नमक को लास्ट में डाला है और अच्छे से मिला लिया है। इसे मिला करके हम छोड़ देंगे। इस तरह से मिक्स करने से ना आलू की फीलिंग भी जल्दी ठंडी हो जाती है और हमारा नमक भी अच्छे से मिक्स हो जाता है। अब हम इसे फाइनली छोड़ देते हैं ठंडा होने के लिए। देखिए हमारे आलू के मिक्स में बिल्कुल गांठें नहीं है। इस तरह से हमने ले लिया है आटा, गेहूँ का आटा लिया है। इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक। आप चाहे तो नमक डाल भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। नमक से इसका टेस्ट थोड़ा अच्छा लगता है। और हम अब इसका आटा लगा लेते हैं। नॉर्मल पानी डालकर जैसे हम आटा लगाते हैं वैसे ही हम रोटी का या पराठे की पूरियों की आटा जैसे हम लगाते हैं वैसे ही हम इस आटे को लगा लेंगे, लेकिन थोड़ा सॉफ्ट लगाएँगे। जैसे नॉर्मल आटे से थोड़ा सा सॉफ्ट इसलिए लगाएँगे क्योंकि हमें इसे बेलना है। और कभी भी आप आलू के जब पराठे बनाएं तो थोड़ा सॉफ्ट आटा लगाएं। पनीर पराठा और ये सब बाकी पराठों में थोड़ा सख्त आटा चलता है, लेकिन आलू के पराठे में थोड़ा सॉफ्ट आटा रहता है तो इसे बेलने में बहुत ही आसानी लग होती है। देखिए हमारा आटा भी रेडी हो चुका है। आलू की फिलिंग में मैंने डाल दिया थोड़ा सा धनिया का पत्ता। अब हम बनाते हैं इसके पराठे। पराठे के लिए मैंने छोटी सी एक आटा का टुकड़ा लिया है और इसको मैं अच्छे से गोल कर लूँगी और इसमें मैं अब बना लूँगी एक कटोरी। कटोरी के जैसा बना करके उसके बाद हम इसमें आलू की फिलिंग डाल लेंगे। आलू की फिलिंग को डालकर हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा आप इसे प्रेस करते हुए ना बेलें। अगर आप कभी भी आलू के पराठे बनाएं, क्योंकि आलू का फीलिंग जो है ना वो बिल्कुल अच्छे से ठंडा होना चाहिए। अगर ठंडा ना होगा तो ये पराठा हमारा फट जाएगा और पराठा फटेगा तो फिर वो अच्छा नहीं लगता है। देखिए आलू का फीलिंग हमारा ठंडा हो गया और थोड़ा सख्त हो जा गया है। आलू की फीलिंग जब भी भी बनाएं इसे ठंडा करके ही भरे। ठंडा करने से क्या है ना आलू सख्त हो जाता है और पराठे हमारे फटते नहीं हैं। इस तरह से हमने आलू के फिल को फिल कर लिया है। अब हम इसे बेल लेते हैं। इसे बेल करके आराम से, एकदम आराम आराम से हम हल्के हाथों से बेलेंगे। मैंने जैसे बताया इसे सूखे आटे की हेल्प से बेले, इसमें तेल लगाकर बिल्कुल ना बेले। आप इसे सूखे आटे से ही बेले, बहुत ही अच्छा से ये बेल जाता है। बिल्कुल हल्के हाथों से मैंने इसे बेल लिया है। देखिए हमारा पराठा बिल्कुल फटा नहीं है और ये जो साइड से हमारी फीलिंग बहुत ज़्यादा मैंने इसमें फिल कर दी है, इसलिए ऐसा वो दिख रहा है, बिल्कुल पतला सा बिला है।
अब इसी तरह से हम दूसरे आटे की लोई भी तैयार कर लेते हैं, फिर हम इसे सेकना स्टार्ट करेंगे। देखिए, इस तरह से मैंने आलू की गोली ली है, इसको मैंने सूखे आटे में लगाया है। उसके बाद हम इसे एक कटोरी के शेप में देंगे और हम इसको फिल कर लेंगे। हमारे आलू का मिक्सचर एकदम टेस्टी यमी सा दिख रहा है। इस तरह के फीलिंग से आप आलू की कचौरियाँ भी बना सकते हैं, बहुत ही अच्छी लगती है वो कचौरियाँ भी, क्योंकि आलू का जो मसाला है हमारा फुल ऑफ टेस्ट है। इससे आप जो भी बनाएंगे इसको बहुत ही अच्छा लगेगा, क्योंकि इसमें हमने प्याज मसाले डालकर अच्छे से भून दिए हैं, इस वजह से। देखिए, अब मैं इसे इस तरह से सील कर देती हूँ और इसे भी मैं साइड में रख लेती हूँ और इसे भी मैं बेलूँगी बाद में। पहले मैं एक को सेक लेती हूँ। इसके लिए मैंने लिया है एक पैन। पैन को हम गर्म होने देंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे हमारे जो पराठे जो हमने बेल कर रखे हैं उसे हम डाल देंगे और इसे बहुत ही ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा सिकने में। देखिए, ये एक तरफ से सिक चुका है, दूसरी तरफ से भी मैंने इसे सेक लिया है। अब इसमें हम लगाएंगे बिल्कुल थोड़ा-थोड़ा ऑयल। ऑयल घी जो भी लगाया आप थोड़ा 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 लगा ले और इसे पलट दे। बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, आप चाहे तो ज़्यादा लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा ऑयल में ही ये बहुत टेस्टी और यमी बन जाता है, तो ज़्यादा ऑयल की हमें ज़रूरत क्या है। इस तरह से हम दोनों तरफ से इसे दबाते हुए थोड़ा सा क्रंची बनाते हुए सेक लेंगे। और इसे सेकते हुए आप इस बात का ध्यान रखें, गैस की फ्लेम को हाई रखिएगा, लो बिल्कुल ना रखें, नहीं तो हमारे पराठे जो है वो क्रंची नहीं होंगे, टेस्टी नहीं बनेंगे। इस तरह से मैंने सेक लिया है। देखिए, हमारा एक पराठा रेडी हो चुका है। इस तरह से मैं सारे पराठों को सेक लूँगी। देखिए, एक एक करके मैं सारे पराठों को सेक रही हूँ। सेकने के बाद हमारा ये पराठा बिल्कुल यमी टेस्टी सा रेडी हो जाएगा। और ये पराठे बहुत ही टेस्टी और यमी बनते हैं, बहुत ही अच्छे बने थे। इस तरह के पराठे आप अपने बच्चों के लंच में भी दे सकते हैं। फ्रेंड्स, मेरी वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को एक लाइक और चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है और हम इस तरह की रेसिपी आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे। देखिए, ये पराठा भी मेरा अच्छे से फूल गया है और फूलने के बाद ये पराठे को हम अब निकाल लेते हैं। हमने सारे पराठे रेडी कर लिया है। अब देखिए, ये हमारा पराठा बिल्कुल रेडी हो चुका है और इसे बहुत अच्छे से हम हाई फ्लेम पर सेक रहे हैं। Thank you friends, thank you for watching. Please मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा। इस तरह की रेसिपी मैं आपके लिए लाती रहूँगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.